तो चलो प्यारे बच्चों नेक्स्ट प्रॉब्लम करते हैं एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रेशन पे। इसमें बेसिकली हम Surface area of sphere निकालेंगे। एक स्फीयर है, उसकी जो बाहरी लेयर है, Surface area जो एयर के कांटेक्ट में, वो एरिया हमें चाहिए। समझ में आया? तो ये जो एरिया यहाँ पे देख रहे हो, ये जो स्फीयर है, ये जो एरिया है जो हवा में है, ये वाली एरिया, वो एरिया हमें कैलकुलेट करना। वैसे तो आपको पता होगा कि ये एरिया कितना होता है, four pi r square, but हम इसको कैलकुलस के हेल्प से निकालेंगे। क्यों निकालेंगे भाई? क्योंकि यहाँ पे जब अंदर आप फिजिक्स पढ़ोगे तो ये जो कॉन्सेप्ट है मेनी टाइम्स यूज होगा, अच्छे लेवल के फिजिक्स पढ़ोगे तो Surface area आपको ये वाली चीज़ जो है एलिमेंट्री का कैसे कैलकुलेट होगा वो हमें निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिफरेंशियल एलिमेंट होगा, डिफरेंशियल मतलब आ, जिससे मुझे Surface area मिल जाए वहाँ एक रिंग होगा। अगर मैं एक, एक रिंग का एरिया निकाल लेता हूँ, एक रिंग का एरिया ए वन है, ठीक है, तो ऐसे ये रिंग की, ये जो रिंग है, इस रिंग के पास कुछ थिकनेस है, अगर मैं इसका एरिया निकालने में सक्सेस हो गया और फिर उसी तरह से ये पूरा ऐसे रिंग से मिलके बना हुआ रिंग ओवर रिंग, जैसे आपको यहाँ दिखाया गया है कि ring over ring, ring over ring, ring over ring, तो A one plus A two plus A three, ठीक है, पूरा एरिया ए मिलेगा जो कि होगा फोर पाई आर स्क्वायर. तो एक डिफरेंशियल रिंग का एरिया निकालने में अगर आपको सफलता मिल गई तो पूरा लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा। बात समझ में आया? इस लाइन पे मैं थीटा जीरो लेता हूँ और यहाँ से थीटा ये वाली एंगल मेरा पूरा कवर होगा, तो इस लाइन पे मेरा थीटा 90 डिग्री होगा, जिसको मैं पाई बाई टू भी बोलता हूँ। समझ में आया? और यहाँ से नीचे जाओगे तो लिमिट चेंज हो जाएगा और यहाँ जो थीटा की वैल्यू होगी माइनस नाइन्टी डिग्री होगी या पाई बाई टू होगी, ठीक है ना, माइनस पाई बाई टू। बात समझ में आया? This is the lower limit, minus pi by two. Theta की वैल्यू यहाँ नीचे से इधर घुमा दो और थीटा की वैल्यू ऊपर घुमा दो तो प्रॉब्लम हो जाएगा। बात समझ में आ गया? हॉरिजॉन्टल से थीटा लिया हूँ मैं। चलो तो इस प्रॉब्लम को हम इम्प्लीमेंट, एक डिफरेंशियल रिंग सोचते हैं और इस रिंग की अपनी खुद की रेडियस है, इस खुद की रेडियस को मैं स्मॉल are बोलता हूँ और ये एंगल यहाँ पे ये थीटा ज़ीरो वाली लाइन है और ये एक थीटा डिग्री पे जाके एक एंगल डी थीटा मैं ले रहा हूँ और ये जो डी थीटा है this is the thickness of ring. तो थिकनेस ऑफ रिंग जो है, रिंग की जो थिकनेस है उसको मैं डी एक्स बोलता हूँ, ठीक है, डी एक्स। अगर ये इसमें देखो ये वाले, अगर ये जो एलिमेंट है ये यहाँ पे एक ये डी ये डी थीटा है और ये रेडियस are है तो ये स्फीयर ये वाली जो चीज़ है this is the thickness of the ring तो ये रिंग की थिकनेस है। तो इस रिंग की जो थिकनेस आ जाएगी ये वाली, वो ये आर्क की तरह होगा, ये आर्क है, ये वाला देख रहे हो ना, ये आर्क है। तो इस आर्क की जो वैल्यू आ जाएगी arc angle multiplied by R की वैल्यू होती है एंगल मल्टीप्लाइड बाई रेडियस। बात समझ में आ रहा प्यारे बच्चों? तो एंगल मल्टी एंगल यहाँ से डी थीटा है और रेडियस यहाँ आर है तो यहाँ से आर डी थीटा जो है that is become R d theta is become the arc की length that is thickness of the d x of the elementary ring. अब ये जो रेडियस है यहाँ से तुम देखोगे रेडियस, अब यहाँ एक छोटा सा ट्रायंगल बना है और ये एंगल, ये यहाँ से ये अपनी रिंग है तो ये स्मॉल are है और ये अपना कैपिटल आर है। तो अगर ये एंगल यहाँ पे थीटा है तो ये भी तो एंगल थीटा होगा, अल्टरनेट एंगल। यहाँ पे एक ट्रायंगल बना है, इस ट्रायंगल में आ जाओ, इस ट्रायंगल, ये वाली जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल में देखो तो ये अपना ये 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 एंगल अगर थीटा था तो ये भी एंगल है थीटा, तो इस रेडियस की वैल्यू आ जाएगी आर यहाँ से कॉस थीटा। बात समझ में आ गया, आर कॉस थीटा। तो रेडियस की वैल्यू आ जाएगी आर यहाँ से कॉस थीटा की बराबर आ जाएगा। तो अगर ये cos theta R cos theta के बराबर आ जाएगा, इस छोटे से प्यारे से ट्रायंगल में आ जाओ, इस ट्रायंगल का नाम रख दो ए बी सी, तो इस ट्रायंगल में जो रिंग की रेडियस है वो हमें पता चले। अब रिंग को यहाँ से काटोगे, रिंग को काट दोगे तो रिंग को काटने के बाद ठीक है ना, एक लेंथ यहाँ से मिलेगा जिसकी ये अगर रिंग की रेडियस are है तो ये जो लेंथ है, ये लेंथ वो अपना टू पाई आर होगा, और ये जो थिकनेस है, रिंग की थिकनेस है डी एक्स, वो मैं पहले ही निकाल लिया हूँ, ठीक है ना। तो इस छोटे एलिमेंट की एरिया आ जाएगी, डिफरेंशियल एलिमेंट की एरिया आ जाएगी, area of this, area of this element, area of this element काटने के बाद वो रेक्टेंगल हो जाएगा, तो area D A is equal to L multiplied by D x, और एल की वैल्यू आ जाएगी टू पाई आर, रिंग को काटे हो, और thickness d x R d theta तुम पहले ही निकाल लिए हो, ठीक है। तो यहाँ से टू पाई स्मॉल are की वैल्यू डाल दो, क्योंकि मैं थीटा में इंटीग्रेट कर रहा हूँ, तो स्मॉल are की वैल्यू ऊपर निकाला हूँ आर कॉस थीटा और यहाँ से आर डी थीटा, तो जो स्मॉल एरिया डी ए की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टू पाई आर स्क्वायर और यहाँ से कॉस थीटा डी थीटा। अब हमें चाहिए टोटल एरिया, तो टोटल एरिया के लिए प्यारे बच्चों मैं लिमिट लगा के इंटीग्रेट करूंगा। तो लिमिट देखो कहाँ से कहाँ, पहले ही समझाया हूँ। लिमिट अगर यहाँ से ऊपर घुमा दोगे, यहाँ से ऊपर घुमा दोगे थीटा की वैल्यू, और नीचे घुमा दोगे, क्योंकि जैसे ही ऊपर घुमाओगे तो ये रिंग विजुअलाइज करो, रिंग रिंग एड होगा, ऐसे ऐसे रिंग रिंग एड होगा, और नीचे घुमाओगे तो ऐसे ऐसे रिंग अपनी ऐसे ऐसे रिंग एड होगा नीचे। तो थीटा की वैल्यू यहाँ से ऊपर जाएगा पाई बाई टू और नीचे जाएगा माइनस पाई बाई टू। तो सबसे पहले लोअर लिमिट यहाँ से लिखते हैं, तो total area integration of this ठीक है ना, माइनस पाई बाई टू, ठीक है ना, minus pi by two theta की वैल्यू, टू यहाँ से plus pi by two theta की वैल्यू, और ये आ जाएगा ज़ीरो टू एरिया ए, ठीक है। तो यहाँ से एरिया जो ए की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टू पाई यहाँ से आर स्क्वायर, कॉस थीटा का इंटीग्रेशन होता है, ठीक है, साइन थीटा, और यहाँ से लिमिट जाएगा minus pi by two ninety degree plus यहाँ से प्लस पाई बाई टू, तो यहाँ से टू पाई आर स्क्वायर आ गया, और यहाँ से साइन पाई बाई टू, ठीक है ना, और minus sine minus pi by two, ठीक है, माइनस पाई बाई टू। तो अब ऑब्वियसली इसमें अगर आप देखोगे तो टू पाई आर स्क्वायर और यहाँ से साइन पाई बाई टू और यहाँ से plus sine pi by two, ठीक है ना, 90 डिग्री, क्योंकि यहाँ से आप पढ़े होगे कि साइन यहाँ से माइनस थीटा बराबर होता है माइनस साइन थीटा के, ठीक है, तो ये मैंने लगा दिया। और sine pi by two, sine ninety या साइन पाई बाई टू की जो वैल्यू होती है वो बच्चों वन होती है, तो यहाँ से टू पाई आर स्क्वायर और यहाँ से one plus one that is यहाँ से फोर पाई आर स्क्वायर की बराबर आ जाएगी, that is surface area of sphere. तो अगर जो एस्फीयर है उसकी जो Surface area है वो यहाँ से हमें कैलकुलेशन में आ गया। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया है तो वीडियो कई बार देखो, ऑब्वियसली समझ में आएगा। हर चीज़ बहुत बारीकी से और मेहनत से समझाया हूँ। Thank you.